फाइनली project matrixx का लेटेस्ट अपडेट अवेलेबल हो चुका है एंड्रॉयड 15 के सपोर्ट के साथ, क्योंकि ये अपडेट है जो गायब हुआ हुआ था काफ़ी लंबे टाइम से और ये कमबैक हो चुका है 15 के साथ। तो अगर आप इसे इंस्टॉल करने की सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, जहाँ पे आपको ये पता चलने वाला है कि matrixx android 15 के साथ क्या क्या चीज़ें आपको प्रोवाइड करने वाला है, यूआई के अंदर कितना ज़्यादा बदलाव किया गया है, कस्टमाइजेशन कितने आपको मिल जाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर करें। यहाँ पे सबसे पहले चीज़ आप नोटिस करोगे कि ये आपको है जो पिक्सल लॉन्चर के साथ देखने को नहीं मिलता, डिफरेंट लॉन्चर आपको देखने को मिलता है जिसमें काफ़ी कस्टमाइजेशन आपको मिल जाते हैं जो कि आपके काम आने वाले हैं, जैसे कि status bar, tap to show, यहाँ पे हॉट सेट बैकग्राउंड वगैरह, now playing है, म्यूजिक थीम्ड आइकन वगैरह। ऐप ड्रॉअर के अंदर आपको search bar, themed icon, scrolling, यहाँ पर रिसेंट के अंदर आप है जो free memory, screenshot pin, clear all वगैरह ऑन कर सकते हो, रोटेशन, हाइड ऐप और बाकी रिस्टार्ट लॉन्चर वगैरह के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। सिस्टम डिफ़ॉल्ट अगर आप यहाँ पे इसका वनीला यूज नहीं करते तो गूगल डायलर ही आपको मिलने वाला है, तो ये चीज़ आपको पता ही है कैसे क्या है। और आपका डिवाइस में जो भी सपोर्टेड होगा उसके साथ कैमरा मिल जाएगा और ये बीस ईयर दिया गया है जो कि आपके कॉल रिकॉर्डिंग में हेल्प करने वाला है गूगल डायलर के होते हुए भी, जो कि अच्छी बात है। अनदर हम सेटिंग के अंदर आते हैं तो यहाँ पे यूआई बाकी अदर जैसा ही आपको देखने को मिलता है, बट यहाँ पे आप देखोगे थोड़ा सा गैप है, डिजाइन थोड़ा सा अलग दिया गया है जो कि अच्छा है, बट इसे आप चेंज कर सकते हो। कैसे चेंज करना है वो मैं आगे आपको बताऊंगा, बट पहले देखते हैं इसका अबाउट सेशन, जहाँ पे आपको इसका इस तरीके से प्रीव्यू देखने को मिलता है matrixx का, और एंड्रॉयड 15 के साथ ही आपको देखने को मिलने वाला है। इसका जो ऑफिशियल सपोर्ट आ रहा है सभी डिवाइस के लिए फर्स्ट टाइम वो है 11.4। तो आपके डिवाइस के लिए भी मे बी ऑफिशियल हो या अनऑफिशियल हो, 11.4 ही पहला अपडेट मिलने वाला है, तो चेक करते रहना, आपको जल्दी देखने को मिलेगा। बाकी सिक्योरिटी पैच अलग अलग डिवाइसेज के लिए अलग अलग होगा और बिल्ड नंबर वगैरह भी। तो साथ ही साथ बैक आने के बाद आपको देखने को मिलता है बॉटम पे अबाउट फोन, सेफ्टी, पासवर्ड, यहाँ पे आपका Google account name, accessibility, safety and privacy, जहाँ पे आपको फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट साथ में यहाँ पे मिल जाएगा, जहाँ पे auto confirm, enhance pin privacy, power menu instant lock और स्क्रैम्बल लेआउट आपको देखने को मिलने वाला है। साथ साथ एंड्रॉयड 15 का जो प्राइवेट स्पेस का फीचर्स है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे, जैसा कि आपने सेकंड स्पेस यूज किया है अपने हाइपर और मी यूआई के अंदर और बाकी तो डिवाइसेज में। साथ साथ यहाँ पे मोड के अंदर आपको देखने को मिलता है क्लिप बोर्ड ऑटो क्लियर का फीचर, जो कि आप यहाँ पे टाइमिंग सेट कर सकते हो कितने मिनट या सेकंड के बाद आपका क्लिप बोर्ड का पूरा हिस्ट्री डिलीट हो जाए, तो जो काला कांडी करते हैं उनके लिए हेल्पफुल फीचर्स है। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है डिवाइस इनक्रिप्टेड और बाकी वही बेसिक से ऑप्शन वगैरह। सर डिजिटल वेलबिंग और सिस्टम, सिस्टम के अंदर यहाँ पे कीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पे प्रोफाइल दिया गया है, यहाँ पे नेप बार वगैरह यूज कर सकते हो, और यहाँ पे सर्कल टू सर्च भी दिया गया है, जिसका बेनिफिट आप ले पाओगे। और पूरे नेविगेशन बार को आप यहाँ से ऑफ कर पाओगे। एक नया ऑप्शन आपको देखने को मिलता है जिससे आपका यूआई एक बार बस रिफ्रेश होगा और ये आपका काम हो जाएगा। अनदर यहाँ पे मिलता है जेस्चर्स, जहाँ पे quick tap, open camera, one handed, full screen, left to check वगैरह, पावर मेनू, डबल टैप, ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं बेसिक वाले। और यहाँ पे एक और नया ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि अभी तक मैंने बाकी में ऐसा ऑप्शन नहीं देखा है। हाँ, इसी तरीके से रहता है बट डिफरेंट रहता है। तो यहाँ पे है disable default frame rate for games, यानी गेम के लिए ये 120 को इनेबल कर देगा। तो अगर आपका कोई भी गेम सपोर्ट करता है तो वहाँ पे ये चीज़ देखने को मिलेगी। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। बाकी सिस्टम डायग्नोसिस जो कि अभी फिलहाल सभी एंड्रॉइड 15 में आ रहा है वो आपको मिल जाएगा। रीसेट का ऑप्शन है, यूजर का ऑप्शन आपको मिलता है, बैकअप का। और बैटरी के अंदर आपको देखने को मिल जाता है एक चार्जिंग ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन, जहां पे आप लिमिट सेट कर सकते हो मैनुअली, जो कि आपका 80% डिफॉल्ट दिया गया है। तो ऑन कर दोगे तो 80 के बाद आपका बैटरी रुक जाएगा, जो कि सही है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे अगर मैं इसे ऑफ रखता हूँ तो ये पूरा फील हो जाता है, बट जैसे मैं यहाँ पे ऑन कर देता हूँ तो आधे पे आके रुक जाएगा। तो एनिमेशन के अंदर भी इसने अच्छे तरीके से समझाया है और राइट मार्किंग है ताकि आपका बैटरी हेल्थ थोड़ा बेटर रहे। अनदर यहाँ से आप मैनुअली कंट्रोल कर ही सकते हो बैटरी परसेंटेज वगैरह जो कि कस्टम का है, तो यहाँ पे भी दिया गया है, अलग भी दिया गया है। बाकी आइडियल मैनेजर आपको मिल जाता है और ये है आपका पर ऐप थर्मल प्रोफाइल, जिससे आप सिंगल सिंगल एप्लीकेशन के परफॉर्मेंस को कस्टमाइज कर सकते हो, जो कि आपके डिवाइस में देखने को मिलेगा। और पावर टूल वगैरह डिवाइस टू डिवाइस डिपेंड करेगा, जहां से आप है जो बूस्ट कर पाओगे गेमिंग के रूप में, परफॉर्मेंस के रूप में, बैटरी सेविंग के रूप में, जैसा आपको यूजेज है वैसा आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। और ज़्यादा नॉलेज है तो यहाँ पे जीपी ऑप्टिमाइजर का भी यूज कर पाओगे। बट ये फीचर्स है डिवाइस वाइज, किसी में होगा किसी में नहीं होगा, तो आप अपना चेक कर लेना। अनदर यहाँ पे आपको बैटरी स्टेटस, उसके बाद विजेट्स वगैरह देखने को मिलेगा। यहाँ पे स्टोरेज है और ऐप्स के अंदर आपको देखने को मिलता है क्लोन ऐप, जो कि आप यूज कर पाओगे। जैसे कि मैंने कुछ एप्लीकेशन को क्लोन कर रखा है। बाकी ऐप्स लॉक जो कि आपका काम करता है, असिस्टेंट है, क्लाउड है और गेम बार जो कि गेम बार 4.0 यूज किया गया है, जहाँ पे आप देखो रियलमी यूआई जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। बाकी जो भी कस्टमाइजेशन है वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हो, जो कि यहाँ पे आपका इसके अंदर ऐड होता चला जाएगा। टेक्स्ट साइज वगैरह को आपको कम ज़्यादा करना है वो सारी चीज़ आप यहाँ पे कर पाओगे। तो बहुत कुछ ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है लेटेस्ट 4.0 के अंदर, और यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो एप्लीकेशंस वगैरह को। तो गेमिंग के टाइम में ये आपका हेल्प करने वाला है। और ऐसे भी ये काफ़ी पॉपुलर रहा है गेमिंग रोम के नाम से, जो कि अभी कम बैक किया है, तो वो तो आने वाले टाइम में डिवाइस टू डिवाइस पता चलेगा कैसा परफॉर्मेंस देता है। अनदर आता है यहाँ पे आपका Wallpaper स्टाइल, जहाँ पे आप जो भी क्लॉक रखना है कर सकते हो, कलर वगैरह। यहाँ पे सिंपल सिस्टम डिफॉल्ट एक ही Wallpaper मिल जाता है ये, बाकी एक्स्ट्रा दिए गए हैं, लेकिन पिक्सल वाले कोई भी Wallpaper आपको नहीं मिलते हैं। अनदर यहाँ पे शॉर्टकट जैसे कि आइकन का, फॉन्ट्स का, लॉक स्क्रीन वगैरह का, और यहाँ पे आपको ग्रिड का भी ऑप्शन देखने को मिलता है और आइकन शेप वगैरह, जो कि आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। प्रीव्यू वगैरह ठीक ठाक दिए गए हैं। अनदर लोकेशन और ये मोड्स जहाँ पे आप do not disturb वगैरह और बाकी चीज़ें सेट कर पाओगे। डिस्प्ले की सेटिंग भी आप बदल सकते हो, grey scale, dim, dark mode वगैरह, जो कि ऑटो काम करेगा जो भी आप टाइमिंग वगैरह सेट करते हो, जो कि एंड्रॉइड 15 में सभी में आ रहा है, तो इसमें भी आपको मिलता है। साउंड के प्रोफाइल पे यहाँ पे आपका जो सिस्टम डिफॉल्ट साउंड इफेक्ट रहेगा वो आपको मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे डॉल्बी है।
तो अच्छी बात है। बाकी क्लियर स्पीकर वगैरह है, हैप्टिक के पैटर्न वगैरह भी दिए गए हैं और यहाँ पे बाकी मैनुअल कंट्रोल भी आप कर सकते हो। तो काफ़ी चीज़ें यहाँ पे अच्छी है जो कि एंड्रॉयड 15 के फर्स्ट अपडेट में भी ऐड करा गया है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे रोम होते हैं जो कि फर्स्ट टाइम एंड्रॉयड चेंज होता है तो सिर्फ सिर्फ स्टेबिलिटी रहती है, फीचर्स वगैरह ऐड नहीं रहते, बट यहाँ पे अभी सारी चीज़ें हमें मिल रही है। और बाकी यहाँ पे आप देखोगे कि नोटिफिकेशन कूल डाउन का फीचर्स भी आपको यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा नोटिफिकेशन आते हैं तो वॉल्यूम को ये डाउन करता है ताकि आपको दिक्कत ना आए साउंड से। लेकिन उसी टाइम अगर आपका कॉल या अलार्म वगैरह आता है तो उसका वॉल्यूम डाउन नहीं होता, सिर्फ उसी नोटिफिकेशन के वॉल्यूम को ही कंट्रोल करता है। तो ये अच्छी चीज़ है। बाकी डिस्प्ले के अंदर ऑटो ब्राइटनेस सही काम कर जाता है, टाइम आउट है। डार्क मोड के अंदर आपको प्योर ब्लैक मिलता है जो कि बहुत सारे लोग इसे प्रीफर करते हैं। तो लाइव डिस्प्ले, कलर के ऑप्शन, रोटेशन और यहाँ पे अडेप्टिव रिफ्रेश रेट भी आपको देखने को मिलेगा। हाई टच पॉलिंग रेट भी आप ऑन कर सकते हो। पर ऐप रिफ्रेश रेट है और एच बी एम भी दिया गया है जो कि लेटेस्ट वाला है और ये काम करता है अच्छे तरीके से। बाकी यहाँ पे वही बेसिक से ऑप्शन है और ये इसका आता है खुद का कस्टमाइजेशन, जिसका यूजर इंटरफेस काफ़ी हद तक सिमिलर है और सिंपल है, बट आने वाले टाइम में इसमें मे बी और भी चेंज होने वाला है यूआई से रिलेटेड। जैसे कि यूजर इंटरफेस में आते हैं तो ये गूगल वाला जो कि मैं अभी फिलहाल यूज कर रहा हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अगर इसे आपको चेंज करना है तो यहाँ पे आ जाओ और इसके ऊपर डालो और यूआई को एक बार रिफ्रेश कर लो, उसके बाद आपको थोड़ा डिफरेंट सा लुक देखने को मिलेगा। जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो बीच में गैप आ रहा था वो बिल्कुल ही सिंपल और प्लेन हो चुका है। तो बस ये दो सिंपल से यूआई ऐड किए गए हैं। उम्मीद है आने वाले टाइम में और भी यूआई ऐड हो जाएगा तो काफ़ी मज़ा आएगा, बट अभी फिलहाल सिंपल से ही है। बाकी सर्च वगैरह आप डिफॉल्ट या सिंपल रख सकते हो, एम्बिएंट के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। और बाकी यहाँ पे आपको मिलता है चार्जिंग एनिमेशंस वगैरह। जैसे अगर मैं इसे चार्जिंग पे डालता हूँ तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से पावर वगैरह शो करता है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे मिलेगा। बाकी ऑफ एनिमेशन है, स्मार्ट पिक्सल है, मोनेट का सेटिंग आपको मिल जाता है, नेप बार है, यहाँ पे नोटिफिकेशन स्टाइल के ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, थोड़े बहुत ही दिए गए हैं। पावर मेनू के कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, फॉन्ट्स कुछ इस तरीके से आपको मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छे खासे कलेक्शन आपको मिलते हैं। आइकन्स है, फॉन्ट्स वगैरह, रोटेशन विंडो वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाता है जो कि फ्लोटिंग विंडो है। अंदर आता है लॉक स्क्रीन, यहाँ पे लॉक स्क्रीन के कस्टमाइजेशन क्लॉक दिए गए हैं, यहाँ पे carrier name, battery, space, weather की सेटिंग, बाकी यहाँ पे tap to sleep, fingerprint notification वगैरह, रीपर इफेक्ट्स और पावर मेनू, ज़्यादा कुछ यहाँ पे और नहीं है। और स्टेटस बार की बात करें तो यहाँ पे उसके आइकन कस्टमाइजेशन आपको मिल जाते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे लेफ्ट राइट क्लॉक के सेटिंग आपको कस्टमाइजेशन मिल जाते हैं। नेटवर्क ट्रैफिक है, यहाँ पे फोर जी का icon, Bluetooth, WiFi, media player, colour icon, लोगों का लेफ्ट एंड राइट करना, बैटरी परसेंटेज और उसके स्टाइल्स वगैरह जो कि ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल से दिए गए हैं। बाकी tap to sleep, brightness control, status bar का जो पैडिंग है वो भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। क्विक सेटिंग के अंदर हेडर इमेज जो कि मैंने यहाँ पे सेट कर रखा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, तो ये चीज़ें सेट कर पाओगे। और हाँ, क्यूएस में कोई भी लैग देखने को नहीं मिलता, काफ़ी स्मूथली यहाँ पे काम करता है, तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी सही लगा है। हेडर क्लॉक वगैरह भी आप यहाँ पे बदल सकते हो, परसेंटेज वगैरह है, डुअल टोन का ऑप्शन मिल जाता है, ब्लूटूथ टाइल्स डायलॉग है, कॉम्पैक्ट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, हैप्टिक्स है, ऑटो ब्राइटनेस का, क्यूएस स्टाइल बदल सकते हो। यहाँ पे आपको और भी ऑप्शंस वगैरह है जो मिल जाते हैं, डेटा यूजेज वगैरह जो कि आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा। क्लॉक फॉर्मेट यहाँ पे चेंज हो चुका है फिलहाल। अनदर आता है नोटिफिकेशन, जहाँ पे noise, force, show, clipboard overlay, hands up, compact, less boring के ये सारे ऑप्शन मिलते हैं नोटिफिकेशन से रिलेटेड, और ज़्यादा नहीं है।
साउंड के प्रोफाइल में आपको प्लस जो कि म्यूजिक इक्वाइजर है वो आपको देखने को मिल जाता है, स्क्रीनशॉट के साउंड्स, और ये सेम साउंड है जो कि हमें एंड्रॉयड 14 और उसके पहले वाले में देखने को मिलता था। तो साउंड बिल्कुल ही सिमिलर है, कोई भी यहाँ पे चेंज नहीं किया गया है। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है वाइब्रेट ऑन वॉल्यूम, जो कि ऑप्शन अभी फिलहाल कुछ रो में आया था नया नया, और इसमें फर्स्ट अपडेट में ही दिया गया है। तो जैसे आप स्लाइड करोगे आपको अच्छा खासा हैप्टिक फील होता है, जो कि सही है। टाइम आउट सेट कर सकते हो, कॉलिंग से रिलेटेड वाइब्रेट के फीचर्स आपको मिल जाते हैं। अनदर आता है बटन, जहाँ पे पार्सल स्क्रीनशॉट है, पावर मेनू पे क्या क्या रखना है वो आपको मिलता है, काफ़ी ऑप्शन आपको मिलेंगे। अनदर यहाँ पे आपको मिल जाता है बैकअप रोटेशन वगैरह के option, long press to torch का ऑप्शन। मिसलेनियस के अंदर यहाँ पे गेम स्पेस दिया गया है, जो कि आप यहाँ से ऐड कर सकते हो अपने गेम्स वगैरह को या बाद ही एप्लीकेशंस वगैरह को। बाकी यहाँ पे कुछ स्पूफ वाले फीचर्स दिए गए हैं, जो कि गेमिंग में आपको एक्स्ट्रा एपीएस अनलॉक करके देगा, फोटो स्टोरेज अनलॉक करके देगा, नेटफ्लिक्स का है, इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग है, hide capture status, hide app list और हाइड डेवलपर स्टेटस, जो कि बहुत सारे लोगों के काफ़ी काम आता है। बाकी पॉकेट डिटेक्शन का ऑप्शन है, स्क्रीनशॉट का है, ऐप डाउनग्रेड आप यहाँ पे कर सकते हो। एंड्रॉयड 15 का जो साइड बार आता है वो भी यहाँ पे आपको मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। तो काफ़ी सही तरीके से काम करता है। और एंड्रॉयड 15 में जो आजकल फीचर्स आ रहे हैं ना, वो सारे यहाँ पे ऐड किए गए हैं और एक्स्ट्रा भी ऐड किए गए हैं फर्स्ट अपडेट के अंदर ही। और ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि नॉर्मली बाकी तो रोम में नहीं रहता। और ये बाकी इनका डिवाइस सपोर्ट वगैरह ऑफिशियल चीज़ें मिल जाती है, जो कि आप चेकआउट कर पाओगे। तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे निकल के आते हैं project matrixx के अंदर। और यूआई रियल में काफ़ी स्मूथ लगा है, कोई भी लैग फील नहीं हो रहा है। और अगर आप इसे अपने फ़ोन के अंदर यूज करना चाहते हो तो यूज कर लो, क्योंकि मैंने पूरा ओवरव्यू दे दिया है कि क्या कुछ कैसे कैसे आपको अपने फ़ोन के अंदर मिलने वाला है। और रियल में यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको इसे यूज करते हुए। साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो टॉर्च के अंदर ब्राइटनेस परसेंटेज वगैरह भी ऐड किया गया है, जिससे आप अपने फ्लैश लाइट को लो एंड हाई भी यहाँ पे आप कर सकते हो, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा। तो बस आज के लिए इतना ही था, और मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और ये रोम भी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो ये प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना, ताकि ऐसी अपडेटेड वीडियो आपको मिलते रहे रेगुलर। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.